हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे एक कप गेहूं के आटे से बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी नाश्ता। ये नाश्ता हम गेहूं के आटे और कच्चे आलू से बनाएंगे, जिसे बनाने के लिए आपको बाज़ार से कुछ भी लाने की ज़रूरत नहीं होगी। बहुत ही सिंपल रेसिपी है और ये बहुत झटपट बन जाते हैं और ये खाने में बहुत ही क्रंची और टेस्टी बनते हैं। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है दो मीडियम साइज़ के कच्चे आलू। तो सबसे पहले हम आलू को छील लेंगे और छील लेने के बाद हम इन्हें पानी में डाल देंगे, जिससे ये काले ना पड़े। और अब हम इसी पानी में इन्हें ग्रेट कर लेंगे। इसके लिए हम मीडियम वाले ग्रेटर का इस्तेमाल करेंगे और दोनों आलू को हम कद्दूकस कर लेंगे। तो ये देखिए, मैंने आलूओं को कद्दूकस कर लिया है। अब हम इन्हें दो से तीन बार अच्छी तरह से धो लेंगे, जिससे इसमें जितना भी स्टार्च हो वो निकल जाए। और इसके बाद हम आलू को इस तरह छन्नी पे रख देंगे और हाथों से निचोड़कर पूरा पानी निकाल लेंगे। और निचोड़ लेने के बाद हम इन्हें छन्नी के ऊपर ही रहने देंगे। इसके बाद हम एक कढ़ाई को गरम करेंगे और इसमें डाल देंगे एक बड़ा चम्मच तेल। और जैसे ही तेल गरम हो जाए हम इसमें आधा छोटा चम्मच सरसों डालेंगे और सरसों को चटकने देंगे। और जब सरसों चटक जाए तब हम इसमें एक छोटा चम्मच जीरा ऐड कर देंगे और जीरे को थोड़ी देर पका लेंगे। इसके बाद हम इसमें एक टीस्पून ग्रेट किया हुआ अदरक डाल देंगे और दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे। अब हरी मिर्च और अदरक को हम 8-10 सेकंड के लिए भून लेंगे। यहाँ पर हम बहुत ही सिंपल और बहुत ही कम मसालों का इस्तेमाल करके इस रेसिपी को बना रहे हैं। अब अदरक और हरी मिर्च भी भुन गई है तो अब हम इसमें एक टीस्पून चिली फ्लेक्स और इसके साथ ही एक टीस्पून तिल डाल देंगे और इन्हें भी हम 8-10 सेकंड के लिए भून लेंगे। तिल डालने से नाश्ते में बहुत ही अच्छा सा क्रंच आएगा और इससे नाश्ता दिखने में भी अच्छा लगेगा। अब तिल और चिली फ्लेक्स भुन गई है तो अब हम इसमें ग्रेट किया हुआ आलू डाल देंगे। अब आलू को हम मसाले में मिक्स कर लेंगे और इसे हम दो से तीन मिनट तक पका लेंगे। और अब हम इसमें एक टीस्पून नमक ऐड कर देंगे। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर दें। नमक डालने से आलू जल्दी पक जाएंगे। हमें आलू को 50% तक पका लेना है। तो ये देखिए, हमने आलू को तीन मिनट तक पका लिया है और अब इसका कलर भी चेंज लग रहा है और ये 50% तक पक गए हैं। तो इसी स्टेज पे हम इसमें एक कप पानी ऐड कर देंगे और इसी के साथ हम इसमें एक मुट्ठी बारीक कटा हरा धनिया ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और जैसे ही पानी में उबाल आ जाए तब हम इसमें एक कप गेहूं का आटा डाल देंगे, जिससे हम रोटी बनाते हैं। और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस की फ्लेम को कम रखते हुए इसे लगातार चलाते हुए मिलाते जाएंगे ताकि इसमें गुठलियाँ ना पड़ें।
यहाँ पे हमने जिस कप से आटा लिया है उसी कप से हमें एक कप पानी लेना है। आप चाहें तो कोई कटोरी सेट कर ले और उसी से दोनों चीज़ों का मेजरमेंट कर लें। इससे हमारा डो बिल्कुल परफेक्ट तैयार होगा। तो ये देखिए, सभी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और ये बिल्कुल डो की तरह हो गया है। तो अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर देंगे और अब हम इसे थोड़ी देर ठंडा होने देंगे। अब ठंडा होने के बाद हम डो को अच्छी तरह से मसल लेंगे और इसका एक चिकना डो तैयार कर लेंगे। हाथों में चिपक रहा हो तो हम इसमें थोड़ा सा तेल डाल देंगे और इसे मसल कर चिकना कर लेंगे। तो इसे हमने मसल कर चिकना कर लिया है और ये अब रोटी के आटे की तरह लग रहा है। अब हम एक थाली या प्लेट ले लेंगे और इसके पीछे हम थोड़ा सा तेल लगाकर इसे ब्रश कर लेंगे। अब इसके ऊपर हम आटे का डो रख देंगे और इसे हाथों से अच्छी तरह फैला देंगे। आप चाहें तो इसे बेल सकते हैं, लेकिन इस तरह हाथों से फैला लेने से ये किनारों से नहीं फटते। अब हम इसे बेल लेंगे ताकि ये सब तरफ समान हो जाए। तो यहाँ पर हमने इसकी बड़ी सी रोटी बेल ली है और इसे हमने आधा इंच मोटा रखा है। अब किनारों को दबाते हुए हम इसे एक चौकोर शेप दे देंगे। आप चाहें तो किनारों को काट भी सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर इसे हाथों से दबाकर चौकोर शेप कर लिया है और अब हम इसे काट लेते हैं। मैं यहाँ इसे लंबे और बड़े पीसेस में काट रही हूँ, लेकिन आप चाहें तो इसे लंबे और पतले पीसेस में काट सकते हैं या फिर इसे ट्रायंगल की शेप में भी काट सकते हैं। आपको जैसे पीसेस पसंद है वैसे आप काट सकते हैं। किनारों से निकल रहा हो तो हाथों से दबाकर इसे बराबर कर लेंगे। तो चलिए अब इन्हें फ्राई कर लेते हैं। अब इसके लिए हमने कढ़ाई में तेल को अच्छी तरह से गर्म कर लिया है। अब हम इन्हें एक एक करके तेल में डाल देंगे। अब इन्हें हम कुछ देर के लिए फ्राई होने देंगे। कुछ देर बाद हम इन्हें पलट देंगे और दोनों तरफ से सुनहरा कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। इनको फ्राई करते टाइम गैस की फ्लेम को हमें मीडियम टू हाई पे रखना है। स्लो फ्लेम में फ्राई करने से ये ऑयल पी लेंगे और टूट जाएंगे। तो ये देखिए, तीन से चार मिनट तक फ्राई करने पे इनमें बहुत ही बढ़िया गोल्डन कलर आ गया है। तो अब हम इन्हें निकाल लेंगे और बचे हुए नाश्ते को भी इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो देखिए, इन्हें हमने मीडियम टू हाई फ्लेम पे फ्राई किया है और ये गेहूं के आटे से बने हैं। तो ये बहुत ज़्यादा ऑयली नहीं होते और क्रंची बनते हैं और घर पे रखे सामान से झटपट बन जाते हैं। बाज़ार में मिलने वाले समोसे कचौड़ी से बहुत ज़्यादा टेस्टी होते हैं। तो फ्रेंड्स, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। उम्मीद करती हूँ कि गेहूं के आटे और कच्चे आलू से बना ये नाश्ता आपको बहुत पसंद आएगा। तो फ्रेंड्स, नाश्ते की रेसिपी पसंद आई तो इस वीडियो को एक लाइक कर देना और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर दें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।